Hello friends, Rajora dress designs में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी back neck design. उसके लिए मैंने ये फ्यूजिंग पेपर लिया। गले की लंबाई मैंने रखी है 10 इंच और इसकी चौड़ाई मैंने रखी है 3.5 इंच। ये 3.5 इंच के हम 2-3 जगह निशान लगा लेंगे और फिर उसको स्केल की हेल्प से मिला देंगे। अब हम 2 इंच का निशान लगाएंगे, फिर हम 1 इंच का निशान लगाएंगे। अब जो हमने 2 इंच का निशान लगाया था उसको हम गोल गोलाई दे देंगे, जैसे हम गोल गले में देते हैं। उसके बाद जो हमने बीच में 1 इंच लिया था उसको हाफ इंच और नीचे करके ये हार्ट शेप बना देंगे। ये हमारा थोड़ा थोड़ा इससे बाहर जाएगा, जो हमने 3.5 इंच की इसकी चौड़ाई ली थी, और फिर 1-1 इंच का मार्जिन रखते हुए इसको हम काट लेंगे बाहर से। अब इसके अंदर से जो हमने निशान लगाया, बिल्कुल निशानों के ऊपर से ध्यान रखते हुए हमने इसको काट लेना है। ये हमारा जो डिज़ाइन है वो कट चुका है। अब इसके बीच में से भी मैंने कट लगा दिया है और ये हम इसके बाद जो हमारा लाइनिंग का कपड़ा होगा उसके ऊपर चिपका लेंगे। अब हमने जो आधा आधा इंच का मार्जिन रखा था उसको बाहर की साइड से सील लेंगे और फिनिश कर देंगे अच्छे से। ये गले पे हमारी जो बाहर की सिलाई है वो लग चुकी है। अब हम इसके बीचों बीच में जो सेंटर पॉइंट है उसको निशान लगा लेंगे और मेन कपड़े का भी हमने सेंटर करते हुए इसके ऊपर अच्छे से सिलाई चला देनी है। ये गला अटैच करते टाइम हमें ये ध्यान रखना है कि जो सिलाई है हमारी वो बीचों बीच दोनों को बिल्कुल सेंटर में लगनी चाहिए। जब हमने बीच में से गला कट किया था तब इसके बीच में से हाफ इंच का मार्जिन नहीं रखा था, तो वो अब हम रख लेते हैं। और ये मैंने डोरी और टेसल्स पहले से ही बना के रखे हुए थे। अब इसके जो हमने आधा इंच का जो मार्जिन रखा है अंदर की साइड, उसके अंदर इंसर्ट कर देंगे गला लगाते टाइम ही। अब हम सिलाई लगा देंगे इसके ऊपर। डोरी के ऊपर से हमने सिलाई को 2 से 3 बार रिवर्स कर देना है, बार बार चला देना है, जिससे हमारे डोरी पे जो टाका लगे वो बिल्कुल पक्का हो जाए। अब हम इसमें बिल्कुल पास पास से जहाँ से हमने फ्यूजिंग पेपर कट कर रखा है उसके बिल्कुल पास पास में से सिलाई चलाते जाना पूरे गले में। ध्यान रखना हमने थोड़ा सा भी टेढ़ा मेढ़ा नहीं होना चाहिए, नहीं तो इसकी हार्ट की शेप है वो ख़राब हो जाएगी।
इसी तरीके से हमने पूरे गले में सिलाई लगाते जाना है और दूसरी साइड की डोरी है वो भी हमें बिल्कुल सेम तरीके से लगानी है। और ये हमारी सिलाई लग चुकी है पूरे गले में। और अब हम इसको आधा इंच का मार्जिन रखते हुए कट कर देंगे और फिर इसमें हम छोटे छोटे कट लगा लेंगे। कट लगाने से हमारे गला जब हम दूसरी साइड पलटेंगे तो बिल्कुल भी गले में झोल नहीं आएगा। कट लगाते टाइम हमें ये ध्यान रखना है कि हमारे जो गले के पास पास से सिलाई लगी है उसमें कट नहीं लगना चाहिए, थोड़ा दूर से लगाना है हमें कट। ये हमारे कट लग चुके हैं पूरे गले में। अब हम इसको दूसरी साइड पलट देंगे। गला पलटने के बाद इसके ऊपर हम अच्छे से प्रेस कर देंगे जिससे कि ये अच्छे से बैठ जाए। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और कमेंट ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट करें। Thank you so much. ये हमारा गला बन चुका है। ये है गले की फाइनल लुक।